हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Poco C50 phone में आप लोग network problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Poco C50 phone है, उसमें जो है नेटवर्क का डंडी जो होता है वो बहुत ही कम आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा guys SIM cards and mobile networks का, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर के साइड में दो सिम है गाइस, आप लोग देख सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में दो सिम लगे हैं तो जिस भी सिम में जो आप लोगों को network problem देखने को मिल रहा है, आप लोगों को सिंपली उस सिम पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस देख सकते हैं गाइस एक ऑप्शन है APN settings का, एक्सेस पॉइंट नेम्स, इसको लॉन्ग लॉन्ग नेम में एक्सेस पॉइंट नेम्स बोलते हैं गाइस, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन होगा रीसेट का, तो यहाँ पर जब हम रीसेट कर देंगे तो आपका जो ये नेटवर्क का डंडिया है वो फुल हो जाएगा, ठीक है गाइस, मतलब network problem भी सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें रीसेट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपका जो APN setting है गाइस वो रीसेट हो जाएगा। रीसेट होने के बाद आपका जो network problem है गाइस वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर से आप लोगों को कभी-कभी गाइस यहाँ पर से रीसेट करते रहना है अगर आपके फ़ोन में network problem शो हो रहा है तो। उसके बाद आप लोग अपने फ़ोन को पावर ऑफ करके ऑन भी कर सकते हो। ऐसे करने से भी आपका जो network problem है वो सॉल्व हो जाता है। तो ऐसे करके जो आप लोग अपने Poco C50 phone में network problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।